तो कैसा लगा आपको ये छोटा सा नटखट सा प्यारा सा बट बहुत यूसफुल सा कीवर्ड और मौस का कॉमबो अब दूस्तों बोलते हैं बिग थिंग्स कम इन स्मॉल पैकेज़स वैसे ये जो आपको कीवर्ड और मौस आपने अभी जस्त देखा है वो इस बात पर बखुबी खारा उतरता है कैसे उतरता है वो देखेंगे हम इस वीडियो में तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं टेक की बाद गाइडिंग टेक याने जीटी हिंदी के साथ दोस्तों शुरुबाब करते हैं दिवाइस के नाम से और यह है मेंटेस्टेक का कीबोर्ड और माउस बिसिकली कीबोर्ड और टचपैड का कॉम्बो बोलना चाहिए और वो भी वाइलेस जियां इतना सा है दोस्तों यह देखे अगर आप देख रहें कैमरे में तो बहुत ही जादा छोटा है लेकिन इसमें आपको पूरा का पूरा कीबोर्ड मिल रहा है और उसके साफ में एक टचपैड भी मिल रहा है जैसे कि आपको लाप्टॉप मिलता है और उसमें भी डूल टफ सप बाटरी लगी और जब आप इसके डिवाइस को कवर को खोलेंगे तो दोस्तों इसको वाइलिस रिसीवर है वो भी आपको इसके निदर मिल जाएगा जो आपको अपने कंप्यूटर पे या फिर आप इसे अपने अंडॉइड टीवी पे भी लगा सकते है अब जैसी आपने जाएगी अगर आप इसको इनर में कनवर्ट करें तो अब इसके जो दूसरी सबसे ची यूस पी वो इसकी साइज है जैसे मैं आपको अलड़ी बताया यह आपके एक पाम में अराम से फिट हो जाएगा और इसमें आपको मिलता है पूर का पूरा कीबोर उसके साथ मल्टी सपोर्ट का टच पैट और दोस्तों डेडिकेटेड मीडिया कंट्रोल की अगर आप इससे अपने कंप्यूटर पे या अपने अंडॉइड पे अगर लगाएंगे अनुटी में तो आप डिरेक्ली किसी वीडियो को प्ले पॉज उसके वॉल्यूम घटा बढ़ा सकते है इस अपने कॉलेज लाइब में होता था तो मैं अपने लापटोप पे मूवीज देखता था और वहां पे दोस्तों मुझे अपना वाइलेस माउस हमेशा अपने पास अगना परता था और जो कीवर्ड था दोस्तों वह भी बहुत ही बड़ा था जो इसके साथ आता था लेकिन अब आप इस छोटे से डिवाइस को अपने कम्यूटर में लगा करके अराम से मूवीज देख सकते हैं और यह दोस्तों लगबग पांच मीटर तक काम करता है जो की बहुत ही अच्छी बात है और फाइनली आते दोस्तों इसको कीवर्ड की तरफ तो यहां पे आपको पूर बंद भी कर सकते हैं तो आप इसको बेसिकली एक फुल ब्लों कीबोर्ड की तरह भी यूज कर सकते हैं अगर आप इसमें इसली टाइपिंग कर पाएंगे मतलब जैसे दोस्तों पुराने जमाने में नुक्या E63 आता था ता वैसा आपको लगेगा इस पर टाइप करते वक् लेकिन अगर आपको कहीं दूर बैट करके कुछ जल्दी से अगर टेक्स अडिट करना है तो बस आप इसको अराम से अपने आफस में यूज कर सकते हैं अब यूज कर सकते हैं तो जितने भी दोस्तों अगर आप यूसेश देके तो बहुत सादा है और डिफरेंट सिन्यार के बारे में यह जो गैजट था उस वीडियो में इसको एक गैजट की तर लिस्ट करना था लेकिन जब मैं इसको एक दो दिन यूस कहा तो मुझे समझ में आगे दोस्तो इस पे तो एक अलग से वीडियो बनाने पड़ेगी विकॉस सच में यह है घजब टेक तो आप इस टेक से मैं आपको इस वीडियो के नीचे दे दूँगा और आप डिरेक्टी वहाँ पे क्लिक करके इस दिवाइस को और कर सकते हैं अब जाते जाते दोस्तों एक और बात कि आप में से बहुत लोग पूछते थे कि हम कौन से दिन पर कौन से वीडियो बना रहे हैं तो मैं वाप और पी सवाल है तो हमें कमेंट्स में पूस सकते हैं ये वीडियो अगर आपका पसंद है तो एक थमस अप जरूर दीजेगा और हमारे चानल चीटी हिंदी को सब्सक्राइब बदना मत भूलीगा बिकॉस हम आगे जाकर कैसे कूल गैजट्स पे कूलस्ट वीडियो जरूर बनाएंगे तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना और अगले वीडियो में आपसे मिलनी की आशार रखते वे गड़ बाई